हम लोग इस समय एक्स्प्लाइन इस तन दिख रहे हैं अच्छा बोर्ट पर जो हेडिंग लिखी थी वह साफ नहीं थी क्या है साफ साफ दिखाई दे रहे थे नहीं इसक्रिन पर आपके नहीं दिखाई दे रहे थे एक बार फिर हम बताते हैं ठीक है सबसे पहले समझो आपको बताया दवड़ा कि एक काला इसकेश रखना दूसरा जल पन जिससे आपकी राइटिंग खुब अच्छी बनती हो नीला जल क्योंकि अब बोर्ड पर इच्छा में नियम हो गया है कि केवल दो ही शाही आप इस्तिमाल कर सकते हो पहले जो रंगाई पुता ही होती थी अलग अलग शाही लोग इस्तिमाल करते थे तो बोर्ड ने नियम निकाल दिया केवल दो प्रकार की शाह इस्तिमाल होगी काली और नीली तेसले कहते हैं काला इसकेश और नीला जल अब पन्ना बिलकुर जब कर सोना चाहिए तो जब बताया था एक बार फिर समझो यह आपका पन्ना है सब से उपर जो यहाँ वो हाशिया बना है इसके ठीक उपर लिखना है एंसर नमबर एक जो भी आपका एंसर है बड़ा ब्रेकट एक्सप्लानेशन डैस करके पट्री पट्री का एक्सप्लानेशन लिख रहा है न वड़ा यह अंडर लाइन होगा यह अंडर लाइन नहीं होगा ठेकर अभी आप कुछ लिखे ना अभी क्यो समझे आपके लिखाते समय मताएंगे समझो क्यो अब यहाँ पर एक हासिया होगा इधर भी वड़ा यह देख रहा हो ना इस हासिया के ठीक बगर लिखना वड़ा हैंड्स हैंड्स में हैंड्स माने आध्यांत यह आध्य होगा इस्टेंजा का आध्य होगा और यह अंत होगा तेकर हैंड्स लग दिया आप हैंड्स के नीचे हैंड्स डालोगे यह रेफरेंस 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 माने होता है उड़ा संदर्व क्या होता है संदर्व यहां से लिखना शुरू करना, पूरा पन्ना भरा होना चाहिए लास तक लिखना, दूसरी लाइन यहां से शुरू होगी, ठीक, जैसे हम बता रहें ऐसे लिखना, नहीं तो सब कुछ सही लिखोगे, और तुमारी कापी में प्वेट्टी टाइप लिखा हुआ बन जाएगा तो प्रेजेंटेशन जोड़दार होना चाहिए लिखना, टीवी देखते हो, वहां पर लिख्या आता है प्रेजेंटेड बाई, तो जो चीज आप जानते हो, उसका प्रस्तुती करन कितना जोड़दार हो, यही तुमारी खाज़के थे लिखना, आप इसके नीचे हेडिं प्रेजेंटेशन जोड़दार हो, यही तुमारी खाज़के थे लिखना, पूरा पन्ना भरा होना चाहिए, दीश नचोरना, दूर्ष्टी लाइन यहां से, अगर पूरी होती है, पूरा पन्ना पूरी लाइन भरी होनी चाहिए, ठीक है, कांटेश्ट लिखिया, लिखना शुरू करना, यहां से, पूरा पन्ना भरा होगा, दूसरी राइन यहां से आएगी, पूरा पन्ना भरा होगा, समगे न, एक चीद ध्यान करना, एकस्प्लानेशन में कभी इस्टेंजा चेंज न करना, एकस्प्लानेशन में से इंजा चेंज, नहीं किया जा सकता, नहीं किया जाता बटा, अब इसके नीचे हेडिंग डालोगे, नोट्स, नोट्स नहीं, नोट्स, नोट्स माने टिपड़ी, ठीक है, नोट्स के नीचे हेडिंग पड़ेगी, टाइप आप पोयम, यानी कभित का प्रकार प्राःत्व स्यंहें बताया है सब दिखाएंगे तरह अलां मिन खेंघे दोस्री राइम इस के दुटा Zarजल्ग के नीचे फीर करने कि अलंकार कि इस प्रोकुष optimistic यानिक भासा सहली कैसी है फिर उसके निचे लिखोगे कविता का उद्देश क्या है परपज यानिक आपको प्लाया जा रहा है तो उद्देश इसका क्या है क्या सिखाया गया यह लिखना है लाश्ट में ठेक है जब आप इस स्टाइल से लिखोगे देखो क्या एंसर नंबर एक एक्स्प्लानेशन पर ट्री यहां पर जो हेड एक लाइन खिची होगी हांसिया के पहले कुछ नहीं लिखना है इसलिए वह हांसिया बनाया जाता है उसके बाद हैंस आध्यावरंत रेफ्रेंस कांटेक्स एक्स्प्लानेशन नौट्स ताइप आप पोएम रायम स्कीम फिगर साप स्पेज डेक्शन परपर जब इस स्टाइल से आप बोड़ में लिखते हो तो एक्जामनेर जो है प्रभावित होता है क्योंक उसके सामने सारी चीज़ें आ जाती है यह जो देख रहे हो नहीं चे यह सारी चीज़ें आपकी क्लियर कर देगा तो एक्जामनेर प्रभावित होता है समस्ता है कि स्टूडेंट नहीं हमारा बाप है तो बाप समझेगा तो आपको क्या देगा नंबर देगा हमारी बाद सरना ना यानि कि प्रश्टुती करण बहुत जोड़ार होना थिया पका एक श्टेंजा हम दिखा चुके विटा पका क्लियर हुआ ना अब आज अगला लिखे विटा उपर नया पढ़ना answer नंबर जो भी डिखो बड़ा ब्रेकर एक्स्पानेशन डेस्पट्री आब हेंडस के दालो हेंडस हेंडस में ये इस्टन जाए इंपर्टनेटाव दावड़ा था हूँ गाड्ड यानि को हूँ गाड्स अलेक करके लास्ट में फ्रेंड लिखना फ्रेंड हूँ गाड्स लेकर के कहां तक फ्रेंड तक लिख लिया लिखा रहे हैं रेफ्रेंस हेडिंग पड़ेगी पूरा रेफ्रेंस अच्छी राइक्टिंग लिखना हुड़ा कट पिट नहीं होना चाहिए शाप शाप बिलकुल होना चाहिए बिलक्तिंग रेफ्रेंस लिख बन्या सका हुड़ा शुरु कारे हैं इज दिदेक्टिक लाइनस कि डिदेक्टिक ड आई देटी ड आई तीक्टि情 ड आई दे आक्टिक ड आई D-A-C, T-I-C, Didactic Lines have been taken, अब इस्टाइल चैन्ज होगे, have been taken from the poem, from the poem, inverted कामा में, करेक्टर आफ हैपी लाइफ, inverted कामा बन, करेक्टर आफ हैपी लाइफ, यह जो, inverted कामा में, करोगे, अगर आप, गोरी पेंस करते हो, गोरी माना निली पेंस है, तो डबल लगाना, नहीं ठीक तरिकार बता है, इसकेच पेंस है, किससे, कारीस केसे, सिंगल इनवर्टेट कामा कर देना, करेक्टर आफ हैपी लाइफ, कमपोजड बाई, यह कारीस केसे करोगे, जड़ा अच्छा लगेगा, सिंगल इनवर्टेट कामा लगा नहीं, आगर लिखो, कमपोजड बाई, सर हैनरी वटन, सर हैनरी वटन, सर हैनरी वटन को भी, सिंगल इनवर्टेट कामा इसके सिकर देना, सर हैनरी वटन, हुआज अन अंबश्डर, A-M-B-A-W-A-S-A-D-O-R, A-M-B-A-W-A-S-A-D-O-R, who was an ambassador at the Court of Venice, at the Court of Venice, Purnagodham, he was duteous, righteous, R-I-G-S-T-E-O-U-S, he was duteous, righteous, laborious, industrious, industrious, worthy, punctual, honest, sincere, सब कामा लगाते हैं न, sincere, bachelor, and a great scholar, and a great scholar, लिख रहा हो न, reference हो गया, फिर से बाइम दालो, these didactic lines, have been taken from the poem, Character of a Happy Life, composed by Sir Henry Button, who was an ambassador, at the Court of Venice, he was duteous, righteous, laborious, industrious, worthy, punctual, honest, sincere, bachelor, and a great scholar, पाठ कनाम लेखक कनाम को सिंगल इन्वर्टेट कामा इसकेज़पन से कर दिया, गड़, दूसरी एंगलोड़, कन्टेक्स, कन्टेक्स पूलोड़, भाई उसिंग पावर आफ इस माजिक पन, अबाई पूलोड़, कमा, अबाई पूलोड़, कमा, सरहन्री एंगलोड़, पूलोड़, अबाई अबाई पावर एंगलोड़, has presented the essentials of the Bhagavad Gita of the Bhagavad Gita said by said yes A-I-D said by Lord Krishna said by Lord Krishna in the battle of Kurchetra in the battle of Kurchetra by using the power of his magic pen the poet Sir Henry Witten has presented the essentials of the Bhagavad Gita said by Lord Krishna in the battle of Kurchetra you will be lost कि पाठक स्टाइल एसी है आपको खुद मिनद करने कोई होती है लेकिन फालो अब तो करना पड़े उड़ा जितना हम सिखा रहे हैं अब जैसे कुछ लड़के करेक्टर आप पिलाए पाठक नहीं पड़े तो उनको यह सला देते हैं पहले पाठक में जो एपीशोड आपको पढ़ाया है एक एक स्टेन जाकरके उसको आप सुनिये सुनने के बाद यह जो लिखा रहे हैं इसको तीन बार लिखिए एक बार अभी नहां अभी तो आप रफ लिख रहे हो ना फिर इसको एक बार फिर करो तुरंत ही आप तुरंत मतलब आज़े और पहर हम बताएंगे फिर उसको लिखने के लिए टाइम बताएंगे भी यानि कुछ दिन भी इतने के बाद से दिमाग पर रहे वो ठीक है फिर उसके बाद बताएंगे तो फिर उसके बोर्ट पर चाम जाओ सीधे फैनल यानि तीन बार रिखना जादा ने अपने आप लेंगवे सेट हो जाए explanation, दोखाई दूरा साब साब करें एक्सप्राणेशन ब्याख्या, सुरू करते हैं जब पढहाया था तो याद होगा मौझ आही होगी, मौज आई होगी समन्हा होगा समन्हा होगा तो सचिंते दूल कर बनोगे यानि कि जो काम करने में आपको मौज आने लगे वही आपको टाप पहुचाता हुट जबर जस्ती नहीं करना चाहिए अगर पढ़ने में आपको मौज आने लगे आनन्द आने लगे तब आपका इंट्रेस्ट बढ़ता है और जब इंट्रेस्ट बढ़ता है तो निश्चित है कि आप अपनी सारी कला लगाओगे और जब कला लगाओगे तो विकास होगा विकास का मनलब आपका ज्ञान हो बढ़ेगा अरे यहां विकास का मनलब आपका ज्ञान बढ़ने से ह एक्स्प्लानेशन शुरू करें बिटा, दिखो बिटा, अब इस्टाइल दिखो चेंज, हर इस्टाइल चेंज होगी लिखना वाई यह, लेकिन स्टाइल हमें साथ चेंज करकें, in the opinion of the poet, in the opinion of the poet, Sir Henry Witton, Sir Henry Witton, the man who is, let's go, the man who is a fred of none, the man who is a fred of none, but God, but God, is a really happy man, the man who is a fred of none, but God, is a really happy man, problem, a really happy man, a really happy man, is a always a fred of God, a really happy man, is a always a fred of God, so he prays to God, so he prays P-R-A-Y-S, so he prays to God, early in the morning, early in the morning, or late night, or late night, so that, so that, so that, so that, so that he may get, so that he may get, so that he may get, the grace of God, he does not want, he does not want, to get, he does not want to get anything, he does not want, to get anything, he does not want, to get anything, for his prayer, for his prayer, from God, he does not want, he does not want, to get anything, for his prayer, for his prayer, from God, according to the poet, Sir Henry Witton, the man who enjoys, the man who enjoys, the man who enjoys, the days of his life, without harming others, without harming others, is a really happy man, program, it means, it means, a really happy man, never harms others, a really happy man, never harms others, he passes, the days of his life, he passes, the days of his life, to read the books, to read the books, to read the books written by, to read the books written by, लेरनेड बाने बाने विद्वान पीपल बाने लोग. He spends, he passes the days of his life to read the books written by the learned people. प्रवार्म, ही इस्पंस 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 इ His Best Friend प्रव्लम इट मेंस अब उसको क्रेर करो इट मेंस कमा स्रू करें इट मेंस कमा बिदाव और मिंग अधर्स बिदाव और मिंग अधर्स दाव मैं रू the man who enjoys the days of his life to read the books written by the learned people written by the learned people and in the company of his best friend is a really happy man is a really happy man without harming others the man who enjoys the days of his life to read the books written by the learned people and in the company of his best friend is a really happy man these are the essentials these are the essentials of the Bhagavad Gita of the Bhagavad Gita set by Lord Krishna set by Lord Krishna in the battle of Kurchetra in the battle of Kurchetra not clear? पक्का? अब नीचे explanation के ठीक नीचे आपर रहें डालों नॉट्स नॉट्स नाने क्या होता है तवड़ अब विशेश या टिप पड़ी कोलन डेस नॉट्स थोड़ो अब नॉट्स के नीचे लगो टाइप आप पोहें टाइप आप पोहें जितनी हेडिंग पड़ी हैं सब अंडलाइन होनी चाहिए यहीं पर नहीं फिजिस कमेस्ट्री में जितना पड़ते हो अगर हेडिंग डाल देओ तो अंडलाइन होना चाहिए आगे कोलन डेस वना थी तो टाइप आप पोहें हेडिंग डाली हो आगे लिखो बढ़ा एडिडेक्टिक पोहें उपर लिखाया था ब्रेकट में हिंदे में लिखो उपदेश आत्मक कविता उपदेश देने वाली कविता उपदेश आत्मक कविता लिख लिया टाइप आप पोहें के नीचे लिखो उड़ा राइम इसकेम स्पेलिंग देख करके र-h-y-m-e-s-c-h-e-m-e राइम इसकेम छोटे एच रोम लिखना हो उड़ा फिर उसकेम इसकेम पूरे कविता का लिखा जाता हो उड़ा इसके फिगर्स आप स्पीच में लिख लो मेटाफर, M-E-T-A-P-H-O-R, मेटाफर, and, and, आप जी मोरान, O-X-Y, O-X-Y-M-O-R-O-N, आप जी मोरान फिगर्स आप स्पीच लिया, आप उसके निचे दिक्शन, दिक्शन माने सब्दा हो ली, भासा सहली हिंदे में लिखते हो यार, वही है, दिक्शन, दिक्शन क्या के लिख लोड़ा, सिंपल, कामा, स्वीट, म्यूजिकल, मिलोडियस, इंस्पाइर, मिलोडी खाओ, कुछ जाओ, मिलोडियस लिखा, इंस्पाइरिंग, एंड लूशिड, लूशिड, लूशिड माने मिता है था, क्लियर, भासा साफ सुतरी है, लेकिन क्लियर सब्दा लगाना, क्यों लूशिड लगाना, दिक्शन हो गया, परपज, हें डालोड़ा, परपज, परपज माने उद्दिश, यानि कविता का कविता आपको क्या सिखा रही है, यह लिखा रही है, यह लिखा रही है, बाइ कम्पोजिंग दिश्पोयम, बाइ कमोजिंग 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 दिश्पोयम, बाइ योजफुल एसंस, that are necessary, that are necessary to a really happy man, that are necessary to a really happy man. इस प्रकार से जब आप बोर्ड परिच्छा में लिखेंगे, हेडिंग बनियां डाल करके, कहीं कट पिट ना हो, राइटिंग अच्छी होनी चाहिए, तो निश्चित है, कि आप जो है, इसको और अच्छा करेंगे, आपको अच्छे नंबर मिलेंगे, यानि कि पूरा एडाप्ट करना प्रका, अगर नहीं एडाप्ट करोगे, अब पाठक से पढ़ रहे हो, तो 70-75 तो जंडल मिलेगा, सव में, क्यांकि आज कल फैसन है, नंबर पाने का, लेकिन 98 नंबर, हुआ लड़का पाता है, जो पाठक की सारी बातें, फालो अप करता है, अपनाता है, एडाप्ट करता है, तेकर, आगया सव में, नोट कर लिया, अब इसको फेर पर एक बार फिर लिख डालना, समय आने कुछ दिन भी इतने के बात, फिर हम बताएं, उस पाठक का लिख डालो, हमारी बात सव में, अभी तो हम एक एक चल रहे हैं, तो अभी जल्दी आओ नहीं, लेकिन हाँ, जिन लड़कों ये पढ़ा नहीं है, पहले पाठक न कैसे समझाया है, उसको पूरा पढ़ सुरा रहे हैं, ऑज़ को ये रहे हैं, जिन लड़ा प्राएं।